सो हेलो नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है एक नई वीडियो में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आप सभी लोगों को बताने वाला हूं, अगर दोस्तों आप जो है एक Instagram के यूज़र हैं तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, अगर दोस्तों आप Instagram की notification को बंद करना चाहते हैं तो दोस्तों Instagram की notification को कैसे बंद करेंगे, ठीक है, यही दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं, ठीक है। तो दोस्तों जैसे कि आपको Instagram की notification को बंद करना है तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, सबसे पहले अपने आईडी के लोगो पे यहाँ कोने में क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद में दोस्तों यहाँ पे देखेंगे कोने में थ्री लाइन दिख रही है, सिंपली दोस्तों इस पर क्लिक कर देंगे, ठीक है। और जैसे ही क्लिक करेंगे दोस्तों यहाँ पे देखेंगे सेटिंग का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, सिंपली दोस्तों इस पर क्लिक कर देना है, ठीक है। और जैसे ही क्लिक करेंगे दोस्तों यहाँ पे देखेंगे दूसरे नंबर पे notification का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, सिंपली इस पे क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद में दोस्तों थोड़ा सा वेट करेंगे दोस्तों ये हमारा ओपन हो जाए, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों देखेंगे पुश आल का ऑप्शन हो रहा है, ठीक है। सिंपली दोस्तों पहले इसे इनेबल करेंगे, ठीक है। आप दोस्तों यहाँ पे देखेंगे आ, कुछ दोस्तों ऑप्शन दिए हुए हैं, जैसे कि दोस्तों आप जो है Instagram का दोस्तों 15 मिनट के लिए notification बंद करना चाहते हैं, या दोस्तों एक घंटे के लिए, दो घंटे के लिए, चार घंटे के लिए, आठ घंटे के लिए, ठीक है। अब दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि आठ घंटे के लिए यानी notification बंद करना चाहते हैं तो दोस्तों यहाँ आठ आवर्स पे हम क्लिक कर देंगे इस तरह से, ठीक है। अब दोस्तों मैं आपको बता दूं आपके Instagram की एक्स वाई जेड दोस्तों जो है आठ घंटे के लिए सिर्फ ओनली वन notification बंद हुई है, ठीक है। अब दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि मैं दोस्तों Instagram की लाइफ टाइम यानी हमेशा के लिए notification all notification को बंद करना चाहते हैं तो दोस्तों यहाँ से बैक जाएंगे, आपको एक दूसरी सेटिंग करनी पड़ेगी, ठीक है। तो दोस्तों मैं यहाँ से बैक आ जाऊँगा, ठीक है। अब दोस्तों अपने मोबाइल की सेटिंग को ओपन करेंगे और जैसे ही ओपन हो जाएगा दोस्तों थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे, नीचे को आएंगे, यहाँ पे दोस्तों देखेंगे, अब यहाँ पे दोस्तों देखेंगे ऐप मैनेजमेंट के नाम से या दोस्तों ऐप्स के नाम से, जिस नाम से आपके फ़ोन में दोस्तों ऑप्शन मिल जाए, सिंपली दोस्तों जहाँ पे ऐप्स निकलती हैं वहाँ पे आपको दोस्तों पहुँच जाना है, ठीक है। तो दोस्तों ऐप मैनेजमेंट पे हम क्लिक करेंगे, यहाँ पे दोस्तों ऐप लिस्ट पे क्लिक करेंगे, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे ये ओपन हो जाए, ओपन हो जाने के बाद में दोस्तों यहाँ पे दोस्तों हमें खोज लेना है हमारा Instagram कहाँ पे है, ठीक है। जहाँ पर दोस्तों Instagram मिल जाता है सिंपली इस पर क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद में दोस्तों यहाँ पे देखेंगे जो है मैनेज notification का ऑप्शन दिख रहा है, सिंपली इस पर क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद में दोस्तों यहाँ पे देखेंगे अलाउ notification, ये दोस्तों इनेबल है, सिंपली दोस्तों हमें इसे डिसेबल कर देना है, ठीक है। और जैसे ही दोस्तों इसे डिसेबल कर देंगे आप सक्सेसफुली एक्स वाई जेड आपके फ़ोन में कोई भी Instagram की notification नहीं आएंगी। तो इस तरह से दोस्तों आप जो है Instagram की all notification को बंद कर पाएंगे।